अध्यक्ष्टी विश्वास मत पर जो चर्चा आज पुधानमंत्री जी के बहुत संख्षिप्ध भाशन से शुरू हुई वो मेरे वरिष्ट साथी आधनिये जस्वन सिंग जी के धरदा तरकों से आगे बढ़ती हुई विभिन आयामों को चूती हुई मुझतर पहुची है मैं विश्वास मत का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हुई हर वक्ता ने चर्चा के शुरुवात जनादेश की व्याक्षा करते हुए की दो परसपर विरोधी व्याक्षा हैं इस सदन में जनादेश की रखी गई हुई सत्ता पक्षका कहना है कि ये जनादेश गटबंदन की सरकार के लिए था कोईलीशन के लिए था मेरी और से प्रत्रश्न पूछा गया है कि क्या ये जनादेश कॉंग्रेस के साथ कोईलीशन के लिए था ये प्रश्न अभीतत अनुक्तरी है मैं उम्मीद करूँगी कि कल पधानमंतरी जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश Congress के साथ Coalition के लिए था अध्यक्ष जी जनादेश की जो व्याख्या चाहें आप स्विकार करें लेकिन एक द्रिश्य जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अंदेखी आप नहीं कर सकते आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एक जुत विपक्ष है क्या ये ग्रिश्य अपने आप में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा लेकिन अध्यक्ष जी कि ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्यका सही अधिकारी अपने राज्य अधिकार से वन्चित कर दिया गया त्रेता में यही घटना राम के साथ घपी थी राज्यक्ष जी अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था अध्यक्ष जी यदि एक मन्थरा और एक शकुनी राम और युधिष्टर जैसे महापुरुशों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं तो हमारे खिलाब तो कितनी मन्थरा और कितने शकुनी कर दिया है हम राज्य में बने कैसे रह सकते थे अध्यक्ष जी शाद गामराज और सुराज जी के नियत ही यही है प्लीज गुहान दोम जे कि उस्पी सौ इंटरेस्टिंग अध्यच जी गामराज जी गामराज और सुराज की शायद नियती ही यह है कि वह एक बड़े ज्टके के बाद मिलता है और इसलिए मैं पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूं कि पूरे विश्वाज से कहना चाहती हूं कि जिस दिन 28 तारिक की दोपहर को मेरे हदर्ण ये नेता अतलगिहारी वाजपई ने इस सदन में धानवंत्री पत से अपने त्याद पत्र की घोशना की थी हिंदुस्तान में उस दिन रांगाज जी की भूमी का तैयार हो दे। हिंदुस्तान में उस दिन सुराज की नियू पड़ गए। पूरदर्शन के सामने जीवन्त प्रसारन देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके अप्याद्पंटर की धोशना के साथ तरहा उठेता यह अन्याय हुआ है लेकिन अद्यक्ष जी अन्याय कभी यह स्विकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है अन्याय को अपने स्वार्थ को सिधानत का बाना पहिना कर इस तरह प्रस्टूत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है और यही सदर्न ने घटा धर्म निर्पेक्षिता का बाना पहिन कर हम पर सामपुदाइकता का आरोप लगा कर ये तमाम लोग एक साथ हो गए एक जित हो गए तहां था मेरे नेताने उस समय धर्म निर्पेक्षता बनाम सांप्रदाइक का पर राश्ट्रिय बहिस होनी चाहिए हम चाहते हैं हम चाहते हैं कि इस देश के सम्विधान निर्माताओं ने धर्म निर्पेक्ष्टा की क्या कलपना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस वरूप में ढाल दिया इस पर राश्ट्रिय बहिस होनी चाहिए अब रक्षटी हम सामप्रदाइख हैं क्योंकि हम वंदयमातरम गाने की वकालत करते हैं हम सामप्रदाइख हैं क्योंकि हम राश्ट्रिय धोज के समान के लिए लड़ते हैं हम सांपरदाइख है क्योंकि इन धरा 2370 को समाँ करने के माइन करते हैं हम सांपरदाइख है हम सांपरदाइख है क्योंकि अब senin हिंदुस्टान में गुर्च नि वंच और वर्धुंक्या की ब्धधन प्रकाट吗 हाँ अध्यक्षि हमसान प्रदारिक है क्योंकि हम काशनेरी शार्मार्खियों के धर्द को जबान देने की हुआ है अध्यक्जी ये सदुना है ये धर्म निर्पेच हो दिल्लेगी सर्दों पर तीम हमासिक्षों का कत्यां के वहाले अध्यक्षी आप तो साक्षी है क्या मैं हिंदू नहीं हूँ मुझको मंदित जाने से रोका गया और इसमें क्या में वेस्ता है क्या मैं अध्यक्षी आप तो साक्षी है अध्यक्ष जी, मैं कह रही थीए सेकुलर है, ये कॉंग्रेस क्यम्प करने वाले का कग्रेस में सेकुलर हैं और आप तुहर के साध्षी हैं अध्यक्ष जी, मुस्लिम और यादव का छोड़ वैशादर, याई की Unterstützung करने वाले ये सेकुलर है कर रहा है कि कोई सदस्य अगर बोल रहा हो तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को यह अनुवत देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सके अद्यक्ष जी अपने वोच बेंद को खुश करने के लिए निर्दोष रामधतों तो गोलियों से भूनने वाले ये सपावाले सेकुलर , जाकमा शरारतियों को भगाने वाले और घुसपेटलियों को बचाने के वकालत करने वाले ये वाम 35 सेकुलर , सच्चाई तो यह है अद्यक्षडी कि हम अपने हिंदु होने पर शम भाहसूस्वाई करते हैं , इसलिए हम सामतदाइद और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू वोने पर शर्मिन्द की महसूस नहीं करते हैं आपको इन तथाकतित बुद्धी जीवियों से सेकुलर होने का सेटिफिकेट नहीं मिल सकता सेकुलर्जम की हमारी परिभाशा यह है एक हिंदू अच्छा हिंदू हो एक मुसलमान अच्छा मुसलमान एक सिख अच्छा सिख हो एक इसाई अच्छा इसाई और सब अपने अपने पंथों का अनुसरन करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर करें यह हमारी परिभाशा लेकिन इनका सेकुलर्जम हिंदू को गाली देने से शुरू होता है और अगर आप उस गाली देने के जारतम में शिर्कत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते और मैं कहना चाहती हूँ सरकार या ना सरकार हमें सेकुलर्जम की ये परिभाशा मानने नहीं अध्यक्षी आज से पहले तो केवल हिंदुत पर प्रश्चन लगाया जाता था हिंदुत पुषब्द के हमसे माइने पूछे जाते थे लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आँखें डबबा गई जब इस सदन में भारतियता शब्द पर भी प्रश्चन लगा हूँ आज से पहले तो कहते थे इंडियन नेस इंडियन निशनलिटी की बात कर सकते हो लेकिन इसी सदन में चर्चा के दौरान कहा गया मैं तो बहुत कद्र करती हूं मुरा सुली मारें जी के लेकिन उन्होंने क आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहा है भारत भारतियता क्या होती है मुझे था शायद इन में से कोई बोदेगा एक उम्मीद चंदशेखर जी से जरूर थी पता नहीं क्यूं कोर्वों की सभा के भिश्म पिता में की तरह आप भी मौन साधे रहे है अध्यक जी मैं अपन भारतियता कार्थ यही है कि भंगडे से भरतनात्यम तक सारे निर्थ्य भारतवर्ष के निर्थ्य भारतियता के माने यह है कि जम्मू के राजमा चावल और पंजाब की मक्की की रोटी से लेकर दक्षण के इडली डोसे तक सारे आहर भारतवर्ष के आहर भारतियता कि अमरनाथ से लेकर रामिश्वरान तक सारे तीर्त भारत वर्ष तीर्थ हैं। आजक्सी, एक संस्कति के माईने यही हैं कि शिव का भक्त अमरनाथ का जल लेकर रामिश्वरान के पे पखारता है। यह एक संस्कृति का कारण हुआ है कि पश्चिम बंगाल में जन्में हुए एंसी चेकरजी अपने बेचे का नाम सोमनाथ रखते हैं यही है एक संस्कृति यही है एक संस्कृति यही है एक संस्कृति यही है एक संस्कृति करदी सवाल यह है कि यह किसी सामप्रदाइक तर्के नाम पर इकठे नहीं हुए हैं यह भी एक ओड़ा हुआ बाना है यह इकठे हुए हैं अपने गुनाहों के कारा है यह इकठे हुए है एक दूसरे को बक्ष देने की सौदे बाजी के कारी हैं। जे यह अपने अपराजों के बेपड़ा होने के भई से इकठे हुए हैं। अद्यक्षदी यह सामप्रदाइक तर्के के नाम पर हुई हुई शाण्ज़ आररी नहीं है एक्षार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार चार लोग बैठे सारी चीज़ों पर चर्चा हुई लेकिन पूरे प्रोग्राइम में से बोफोर्स गायब है सेंट केट्स गायब है जे अम गायब है शूगर सकेंदर गायब है प्यास्यो डिस इन्वेस्ट्मेंट स्कैम गायब है जिनका धिंडोरा पीट के चुनाव में ग किस ओं, कोई बचेगा नहीं, के वर मुक्त भावक कर तहे देने से ये नहीं होगा ध्यक जी आचरर क्या बोलता है ये देखने वाला है आज भी जूरिया स्केम में अफसर पकड़े गा है लेकिन दोनों के रिष्टेदार दोनों के रिष्टेदार अभी नहीं पकड़े गए पांच दिन का समय दिया गया आफिर क्यों इसलिए मैं कहते हूँ ये सांचेदारी संपड़ाइटा के नाम करनी हुई है ये सांचेदारी एक उसरे को माफ करने के सिध्धान के नाम करती है अध्यक जी ये कहते हैं घामिलाज क्यास्पान कहते हैं यह सरकार चलेगी आज यहां कहा जाता है यह सरकार चलेगी नहीं दोड़ेगी पाच साल तक रहेगी मैं पूछना चाहते हूं मैं पूछना चाहते हूं मेरे नेता ने तो नहीं कहा बयान तो पहला बीजू पटनाय काया पहला बयान इस गम Пон nouveauLoक लोट यास्ट किस घंभ घथ यह हैं भजपा के बधिदेर भीटा आचाहारओ का बयाना यह जिस मन्म GU mentor ज़ाओ किज्वान I Maggie प्रफिर्ट जी ते चुनाव के लिए साथ महीने से एक साल के बीच में तयार रहना चाहिए यह बयान भाजपा की तरफ से तु नहीं आया इतने एंटर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है क्या सांज नारान दत्तिवारी और मुलायम सिंह यादव में मैं पूछना चाहती हूं क्या सांज आ गये बीचू पत्तनायक जी आतव में और जेबी पत्तनायक में सुस्वा जी सुस्वा जी आप इधर एड्रेस करिए चारे और खाद के इलावा क्या सांज है राम लखन सिंग यादव और लालू यादव मैं क्या सांज है ममता बैनर जी और सुमनाथ चेटर जी भी मैं पूछना चाहती था उत्तरा खंदी महिलाओं के सम्मान का सौधा करके नार अरगत्तिवारी मुलाइम सिंग की बदल में क्यों बेचे हैं कभी नार के हितों के अंदेखी करके करुणा मिदी ने देवे घावरा को निका क्यों स्वीकार किया मंता जी अपने घावों की पीरा घूलकर आप सौमनाथ जी के साथ मतदान पेशे कर रही है हाँ ठीक है ठीक है ठीक है मंता जी आपको बोलना इसके लिए ड्वांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है उनको बोल लेने की जी ठीक है आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लिजेगा उनकों बोले रही हो मैं बताना चाहती हूं अध्याजी मैं क्यों ले रही हूं मुझे वो दृश्य मुझे वो दृश्य जसका तस याध है मेरी आखों में बसा हुआ है मैं राजिसभा की दर्शत दिर्वा में बैठी थी इसी सदन में नर्सिंग राओ जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा थी मैं वहां से बैठी देख रही थी एक वील चेर के उपर ममता जी को लाया गया यहीं बैठी थी वो चोटों से आए बुखर के कारण काप रही थी बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उढ़े वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्मिनिस्टों के हिंसक प्रवर्टी को कोस रही थी मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मान्यता देते हैं हम उनके विरोध के अधिकार को स्विक्रती देते हैं हम उनके आवाज को गैग करने के लिए उन पर हमला नहीं करते इसलिए पूछना चाहती हूं मम्ताजी से आज कई सदन में CPM के साथ बाइट कर मतदान करेगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनीत करेंगी ये कैसी सांज है मम्ताजी, ये कैसा दख़एंगा अध्यक जी, मैं जिक्र कर रही थी केवल भीकियों में अंकर विरोध नहीं है जो कार्पमों में अंकर विरोध जलगता है वह तो माशाल्ला जब इनका प्रोग्राम आया मिनमम प्रोग्राम मैंने उसको आदिसे अंक तक पढ़ा एक बार मुझे लगा कि कुछ गलप पढ़ा गया यह हो नहीं सकता मैंने उसको दुबारा कर रहा और पढ़ने के कुरंट बाद मेरे मुझे निकला वहाँ भारत के कम्मुनिस्क साथियों तुमने लेनिन से ये सिंतक का सफर एकी सफ़ा में पूरा कर लिया अज़ग जी अज़ग जी कोईलीशन के कंस्टेंस को मैं समझ सकती कोईलीशन के कंस्टेंस होते हैं मशबूरिया होती है कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है कुछ चीजों में सांचेदारी करनी पड़ती है मगर कोई शिर्शासन करके कलाबाज इठा जाएगा इसके उम्में पेज़ अद्दजी इसमें लिखा है इंशूरेंस सेक्टर निजी करन उसका कर दिया जाएगा और फॉरन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस्की तस्यात थी कहां गए चत्राननमिश अद्दजी आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ मैं राजी सभा में याचिका समिती की अध्यक्षा थी कमेट्य और पेटिशन की चेर परसन थी हमारी समिती के सामने एक याचिका गायर की एक पेटिशन प्रस्तुत की गए जिसमें ये लिखा गया था कि लादू नतीजा ये थी वो पेटिशन और मैं आपको चौंका दू ये बात कहकर वो पेटिशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी एक एंपी को प्रस्तुत करनी पड़ती है ये संयोग है कि चत्वरानन मिष्र राजी सभा से मेरे साथ लोग सभा में आए हैं दो चार दिन में शाहिद केबिनिट के मंत्री भी बनने वाले हैं वो पेटिशन काउंटर साइन की थी चत्वरानन मिष्र ने और अध्यक जी मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लिमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पेटिशन ये पेटिशन इंट्रक्ट्वर्स हो जाएगी इसलिए कम से कम इंटरिम डिरेक्शन गम्मेंट को दी जाए कि ये इंप्लिमेंट नहीं हूँ पेटिशन कमेटी के अध्यक्षा के नाते मैंने सरकार को डिरेक्शन दी थी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाए हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे तब तक मलहुत्रा कमेटी की सिफारिशे लागू लागू नकी जाए और इस याचिका समिती ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पुलिटिकल पाइटिस के लोगों को बुलाया था सारे राजनातिक दल के प्रतंज आया थे इसमें जागावत कहरे है अध्यक जी प्रेमियर घटा किस युनाइटिट फ्रेंट का जनताकर जिनकी सब्धार है जिनके अध्यक आप कुछ कहना चाहतो आप मिनिस्टर है बोलिए अगर कोई अब्जेक्स ने बूल बात है तो बताईए अगेंस दरूल हो तो बताईए नहीं यूर मिनिस्टर ना हो वो रेफर कर रही है एक ऐसे डॉक्यमेंट को जो हाउस में ले किया जा चुका है इसमें क्या है पद्ध्यक जी उसी को उन्होंने बता उस प्रतिवेबल से कोट कर रही हूँ ने यह तो आजादी है यह कोट कर सकते हैं यह आपको रूल बताईए न जिससे वो नई कोट कर राउमेंस्टर कर रही हूं लहांगा प्शेड कर रही हूं मेरे पर्फार्यके ओर्टियों परिए लिए खोल तो खुल दो इसक लिए मत खोलो लेकिन आपकी पारिती का पड़किन कर रही है आपको आपके सुब्धे हपी हुए दूशी ओप्रोगार्ण जो कवावाजे खाई है सत्ता की अपड़ी दौर में मैं उपकी बात रही हूं मैं इसको के वल ये पढ़ के बता रही हूं कि सत्ता की दौर में मद्भूश होकर आदमी इतनी उलत बाजी भी खा सकता है कि पचास साल तक जिन नीतियों को लेकर आपने राजनीत की है आज वो राजनीती टोटल की टोटल एपसलूट की एपसलूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुता की दौर में या एंटी बीजे पिस्तांस के अंदर आपको कॉंग्रिस के साथ बैचना है आपको जनता दिल के साथ बैचना है इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ अध्यक जी यहां सदन में यह छोड़ सकते हैं लेकिन बाहर जब अपने अपने ख्षेत्रों में जाएंगे इनका कारकरता इने छोड़ने नहीं देगा पर यह अंतर दिलो दिस सरकार को गिराने का कारण बनेंगे राम भिलास पासवां कहते शरत यादे वह भी कह रहे थी नहीं यह सरकार तो चलेगी नरसिंग आउज जी ने आज कह दिया चलेगी अरे भाई नरसिंग राव तो मौंसादे बैचे हैं बहुं का निभाडरे यह ऑर यह शरत पावार शरत पावार के भूमीका नहीं निभाडरे यह ललिता मैं क्या महें पर इसमसित इता जपना कोẽशल में नेभाटाए नंवतलगे जा Living कुने कुले की पैर अधिक रोको लाग शरद यादव से कहना चाहूंगी कि यह प्रयोग ने नहीं है मैं भाई शरद्यादर से के विल इतना कह रही थी ये प्रयोग नया नहीं है ये प्रयोग आपके गुरू राजनाराएंजी पहले कर चुके है बीस दिन के अंदर कॉंग्रिस ने समर्थन वापस लिया था और मेरे आजान ये नेता चनुशेकर जी बाइचे जार महीने के अंदर इतनुशन वापस लिया था आप किस आथ हार पर विश्वास कर रहे हैं किस आथ आपके विश्वास को याधाँ ना चाहीं इप्यास सबी कुछ नहीं सीखा और मैं पागरेस की बात क्या करूँ और अपने समाजवादियों का इपिहास भी तो है अभी कह रहे थे शरद यादव ड़क्तर लोहिया थे समाजवादियों के पास तो डॉक्तर लोहिया की दो रेडिमेड उक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौझूद है पहली ड़क्तर लोहिया ने कहा था कॉंग्रेस को हराने के लिए शेयतान से भी हाथ मिलाना चाहिए और दूसरी कहे थे डाप्तर साब सुधरो या तूटो तो अब तो कॉंग्रेस की जगे भाजपा को फ्रेम में रखकर शेयतान से हाथ मिलाने की वखालत करना है शरत जी लगा फोड़े दिन की बात हो जब होगा सुधरो या तूटो और हो भी क्यों नहीं शरत या दो बहुत सही बात है पैसेट लाक वाले मंत्री मंदल में और तीन लाक वाले बंदल में तो क्यों में बॉलेंगे क्यों नहीं बोलेंगे, मिश्चित तोर पर चंद दिनों की बात है, जब यह होगा, सुधरो या तूतो, इसलिए मैं एक बात कहिकर अपनी बात समात करना चाहूंगे अध्यक्यमोदा, यह जो, यह जो कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि सर्चार पांच साल चलेगी, पांच सा सिंगिंग यह जो एक सामुहिक मंदली, एक समुह गीत गाने के लिए आई है, यह अपना अपना रागला अपने के लिए इतने आदी हैं, कि गिप शुरू होने से पहले यह शिराजा बिखर जाएगा, लेकिन हा, जितने दिन यह देश आपके हाथ में रहे, इश्वर इस कि अवास में प्दाविक में रहे, जितने आपके हाथ, जितने आपके हाथ, जितने आपके हाथ